हेलो एवरीवन, मेरा नाम Akshita Aggarwal है और मैं क्लिनिकल Dietitian हूँ। आज जो टॉपिक मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इस video के लिए वो एक बहुत डिमांडेड टॉपिक है जिसका नाम है hair fall. हम में से सभी लोग hair fall से डील करते हैं, कोई ज़्यादा कोई कम। तो इस video के थ्रू पहले तो मैं आपसे ये डिस्कस करूँगी कि क्या कारण है जिनकी वजह से बाल गिर रहे हैं। फिर हम समझेंगे कि क्या चीज़ें ऐसी हैं जो हमें नहीं खानी चाहिए ताकि हमारे बालों को नुकसान ना पहुंचे। फिर हम बात करेंगे उन चीज़ों के बारे में जो हम खा सकते हैं ताकि हमारे बाल ना गिरें, और कुछ आपको मैं जनरल चीज़ें भी बताऊंगी जो आप कर सकते हैं अपने बालों को बचाने के लिए। तो पहले शुरू करते हैं कारणों से। सबसे पहला कारण जो आपके बाल गिरने का हो सकता है वो है हार्मोन इम्बैलेंस। तो जिन लोगों को थायराइड होता है, जिन लोगों को पीसीओडी, पीसीओडी होता है, उन लोगों के अंदर बालों का गिरना देखा गया है। दूसरा कारण हो सकता है तनाव यानी स्ट्रेस। जो लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो स्ट्रेस लेने से क्या होता है कि आपका जो खून का संचालन है, जो खून का सर्कुलेशन है, वो ज़रूरी ऑर्गन्स की तरफ मुड़ जाता है। जैसे कि आपका हार्ट है, आपके मसल्स हैं, आपकी किडनी है, लेकिन जो बाल हैं, नाखून हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम है, इनको नहीं मिल पाता। तो इस वजह से बालों को उनका जो पोषण है वो नहीं मिलता और वो गिरने लगते हैं। तीसरा कारण हो सकता है पानी की कमी। जो लोग बहुत कम पानी पीते हैं, क्योंकि बालों के लिए पानी बहुत इंपॉर्टेंट है, बालों का काफ़ी हिस्सा पानी ही होता है, तो जो लोग पानी नहीं पीते उनके बाल गिरने लगते हैं। अ, मैंने अ, एक video पोस्ट किया था जिसमें मैंने बताया था कि कई ऐसी डाइट्स होती हैं जिनको हम खाते हैं और हमें नुकसान पहुंच सकता है। तो उसमें मैंने low carbohydrate diet, high protein diet, salt free diet के बारे में मेंशन किया था। मैं इस अ, video में एक लिंक भी छोड़ दूंगी डिस्क्रिप्शन में ताकि आप देख सकें। उसमें मैंने पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया है। तो इन डाइट से भी डिहाइड्रेशन हो जाती है और जब ये डिहाइड्रेशन होती है तो अल्टीमेटली उससे बाल गिरने लगते हैं। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। अगला कारण हो सकता है कि ये हेरिडिटरी हो, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पे पास ऑन हो रहा है। तो अगर आपकी फैमिली में बाल गिरने की एक टेंडेंसी है तो हो सकता है कि अगली जनरेशन को भी वो टेंडेंसी देखनी पड़े। अगला कारण हो सकता है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। अब ऑटो इम्यून डिसऑर्डर क्या होता है? जब हमारी, आपने जैसे हमारी इम्यूनिटी कैसे काम करती है, जब भी हमारी बॉडी में कोई इन्फेक्शन आता है तो ये जो हमारी इम्यूनिटी है, जो इसमें लड़ने वाले सेल्स हैं, वो उस फॉरेन बॉडी को या उस इन्फेक्शन को मार देते हैं। पर कभी-कभी क्या होता है कि बॉडी बाहर के सेल के और अपने सेल के बीच में अंतर नहीं कर पाती, तो वो अपने सेल्स को ही बाहर का सेल समझ के अटैक करने लगती है। इसको हम कहते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। तो जब अपनी ही बॉडी, अपना ही इम्यून सिस्टम अपने हेल्दी सेल्स को अटैक करने लगता है तो ऐसे में बहुत तरह-तरह की बीमारियां हो जाती हैं। उनमें से एक है एलोपेशिया यानी बालों का झड़ना। तो अगला जो कारण है वो हो सकता है पुअर डाइट। जैसे जो लोग प्रोटीन नहीं खाते, आयरन नहीं खाते, जिंक कम होता है जिनकी डाइट में, उनके अंदर भी बालों का गिरना देखा गया है।
अब एक और चीज़ जो उभर के आ रही है कारण की तरह आपके बाल झड़ने का, वो है बदहजमी। जिन लोगों को लंबे समय के लिए बदहजमी रहती है तो वो ये सारे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स जैसे प्रोटीन, आयरन, जिंक इसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाते। उसकी वजह से भी उनके बालों के अंदर बालों का जो झड़ना है वो देखा गया है। तो ये कुछ कॉमन कारण हैं जिनकी वजह से बाल गिरते हैं। इनमें से काफ़ी चीज़ें आप एक अच्छे लाइफस्टाइल के साथ मैनेज कर सकते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है या आपका जेनेटिक जो डिस्पोजिशन है उसमें थोड़ा कम आपकी मतलब वो रह सकती है एफर्ट, लेकिन बाकी सब चीज़ें आप इम्प्रूव कर सकते हैं। तो अब समझते हैं वो चीज़ें जो आपको नहीं खानी चाहिए अगर आपको अच्छे बाल चाहिए। जो भी लोग बहुत ज़्यादा चीनी खाते हैं उनके अंदर भी बालों का गिरना देखा गया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चीनी आपके बालों को नुकसान पहुंचाती है। जो लोग बहुत ज़्यादा मैदा या मैदे की चीज़ें खाते हैं उनके अंदर भी बालों का गिरना देखा गया है। जो लोग बहुत ज़्यादा फैट रिच चीज़ें खाते हैं, बहुत ज़्यादा तली हुई आइटम्स खाते हैं, उनके अंदर भी बालों का गिरना देखा गया है, क्योंकि खून का सर्कुलेशन करना डिफ़िकल्ट हो जाता है। खून इतना गाढ़ा हो जाता है कि खून का सर्कुलेशन होना डिफ़िकल्ट हो जाता है और बालों को पोषण नहीं मिल पाता। अगला इंपॉर्टेंट जो चीज़ देखी गई है वो है अल्कोहल। जो भी लोग शराब पीते हैं, क्योंकि शराब भी शरीर से पानी निकालता है, तो जो लोग बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं उनके अंदर भी बालों का गिरना देखा गया है। आखिरी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताना चाहती हूँ, वो सारे ड्रिंक्स जो आप लेते हैं जिसमें शुगर फ्री रहता है या कोई ऐसा आर्टिफिशियल स्वीटनर रहता है, तो ये जो आर्टिफिशियल स्वीटनर्स होते हैं जब ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लिए जाते हैं तो ये आपकी बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स बना देते हैं। ये टॉक्सिन्स आपके बालों के झड़ने के कारण बन सकते हैं। तो अगर आप ये सब पीते भी हैं, जैसे आप अपना, आप डायबिटिक हैं या आप अपना वजन वॉच कर रहे हैं और आप ये सब पीते भी हैं, तो प्लीज़ इसे लिमिट में पीजिए, वरना वो भी आपके बाल गिरने का कारण हो सकता है। अब आ जाते हैं उन खाने की चीज़ों के ऊपर जो आपके बालों को पोषण देंगे, जो बालों को गिरना को बचाएंगे। तो जैसे मैंने बताया कि प्रोटीन सबसे इम्पॉर्टेंट है। प्रोटीन जो लोग नहीं खाते हैं उन लोगों का बाल बहुत बहुत ज़्यादा उनके अंदर hair fall देखा गया है। तो कितना प्रोटीन लेना ज़रूरी है? 45 से 55 ग्राम हर रोज़ प्रोटीन आपको लेना ज़रूरी है ताकि आपके बाल ना गिरें और आपके बाल हेल्दी रह सकें। तो प्रोटीन के कई सोर्सेज हैं, प्रोटीन पे मैं एक डिटेल video भी करूंगी, पर मैं कुछ कॉमन सोर्सेज बता देती हूँ। जितने भी दूध और दूध के प्रोडक्ट्स हैं उन सब में प्रोटीन होता है। जितने भी नट्स हैं जैसे बादाम, काजू, किश, काजू, वॉलनट यानी कि अखरोट, इन सब में प्रोटीन पाया जाता है। अंडे के अंदर प्रोटीन है, चिकन के अंदर, फिश के अंदर प्रोटीन है। तो दालें और स्प्राउट्स ये सब आप खा सकते हैं। चना वगैरह, बेसन, सोयाबीन, ये सब भी अच्छे सोर्सेज हैं प्रोटीन के। तो प्रोटीन की क्वांटिटी इस हिसाब से सेट कीजिए कि 45 से 55 ग्राम कम से कम प्रोटीन आपको हर रोज़ मिले। अगला इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट जो बालों के लिए वो है आयरन। तो आयरन के ऊपर मैंने सोर्सेज के ऊपर एक डिटेल video करा है, तो यहाँ पे मैं उसको बहुत डिटेल में डिस्कस नहीं करूंगी। एक लिंक आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगी।
तीसरा इंपॉर्टेंट सोर्स जो है वो है जिंक। तो जिन लोगों के अंदर जिंक की कमी होती है, ये देखा गया है कि उनके बाल पतले हो जाते हैं और टूटते भी हैं। तो जिंक हमें किन चीज़ों से मिल सकता है? जिंक हमारे सारे ड्राई फ्रूट्स में होता है, जैसे कि बादाम है, अखरोट है, काजू है। जिंक हमें सीड से मिल सकता है, जैसे सनफ्लावर सीड्स यानी सूरजमुखी के जो सीड्स होते हैं, फिर हमारे जो पंपकिन सीड्स हैं यानी कि कद्दू के जो बीज होते हैं, फ्लैक्स सीड्स यानी अलसी के बीज और चिया सीड से मिल सकता है। इसके अलावा अंडे में भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में जिंक होता है और हरे पत्तेदार सब्जियों में भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में जिंक होता है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट बालों के लिए है बायोटिन। तो बायोटिन के लिए मैंने एक छोटा सा वीडियो और भी किया था, तो उसमें मैंने बहुत डिटेल में नहीं समझाया था, लेकिन मैं यहाँ आपको समझाना चाहती हूँ। हमारे जैसे बहुत सारे विटामिन हमारी बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट है, उनमें से एक ग्रुप होता है जिसको हम कहते हैं बी कॉम्प्लेक्स। बी कॉम्प्लेक्स में से एक सेपरेट विटामिन जो है वो है बी सेवन यानी कि बायोटिन। बायोटिन देखा गया है कि बालों की हेल्थ के लिए और नाखूनों की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा hair fall हो रहा है और hair fall उनका रुक नहीं रहा, उन लोगों को आजकल बायोटिन का ट्रीटमेंट या बायोटिन सजेस्ट किया जा रहा है। अब बायोटिन आपको किन चीज़ों से मिल सकता है? बायोटिन आपको सारी दूध और दूध के प्रोडक्ट से मिलता है, सारे आपके साबुत अनाज से, साबुत दालों से मिलता है। पर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि बायोटिन जो होता है वो पानी में घुल जाता है, तो आपके शरीर से बहुत ज़्यादा मात्रा में निकलता है। जब भी आप मोशन जाते हैं, जब भी आप यूरिन जाते हैं, जब भी आपको पसीना आता है, जब मैं बोल रही हूँ इस समय पे भी पानी का लॉस हो रहा है तो बायोटिन भी लॉस हो रहा है। तो इसलिए जिन लोगों को सिर्फ बायोटिन मेंटेन करना है, मतलब सिर्फ बालों की हेल्थ मेंटेन करनी है, उन लोगों को तो इन डाइटरी सोर्सेज से बायोटिन मिल जाएगा। पर जिन लोगों को hair fall हो रहा है, बालों को हेयर बालों का झड़ना रोकना है, उनको सप्लीमेंट लेना ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि बायोटिन आप जितनी क्वांटिटी में भी खाइए वो बॉडी के अंदर रुकता नहीं है, निकलता रहता है। तो अगर आपको ज़्यादा कमी है तो आपको सप्लीमेंट लेना ज़्यादा मतलब सजेस्टेबल है। अब आ जाते हैं दूसरे फूड प्रोडक्ट्स के ऊपर जो आपको मदद करेंगे आपके बालों की हेल्थ इंप्रूव करने में। पर ये कैसे मदद करते हैं? ये आपकी बॉडी के अंदर जो स्ट्रेस की वजह से फ्री रेडिकल्स बन जाते हैं, जो आपके बालों को डैमेज करते हैं, उनको ठीक रखने में आपकी मदद करते हैं। तो जैसे विटामिन ए है, विटामिन सी है, विटामिन ई है, ये तीनों बहुत स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट्स हैं। विटामिन सी के ऊपर भी मैंने पूरा एक वीडियो करा है, उसका लिंक मैं यहाँ पे आपको दे दूंगी। विटामिन ए के जो सोर्सेज हैं उसके अंदर गाजर है, कद्दू है, आपका हरा प्याज है, हरी पत्तेदार सब्जियां हैं और जितने भी पीले और नारंगी फ्रूट या वेजिटेबल होते हैं उन सब में विटामिन ए पाया जाता है। इसके अलावा विटामिन ई की हम बात कर रहे थे, तो जो भी नट्स मैंने आपको बताए या जो भी आ, मैंने सीड्स आपको बताए वो सब विटामिन ई के बहुत अच्छे सोर्सेज हैं। तो इनको भी आप अपनी डाइट में ज़रूर रखिए अगर आपको अच्छे बाल चाहिए।
अब बात कर लेते हैं ओमेगा थ्री की। ओमेगा थ्री बालों को डायरेक्टली हेल्प नहीं करता, मतलब ऐसा नहीं है कि आप ओमेगा थ्री खाएँगे तो आपके बाल और अच्छे से और अच्छे बाल आएँगे या वो बालों को बढ़ाने में हेल्प करता है, पर ओमेगा थ्री आपके स्कैल्प की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर स्कैल्प बीमारी से बचा रहेगा तो बाल भी अच्छे उगेंगे क्योंकि उन्हें पूरा न्यूट्रिशन मिलेगा, तो इसलिए ओमेगा थ्री लेना ज़रूरी है। तो जितने भी नट्स मैंने बताए, जितने भी सीड्स मैंने बताए, इन सब में ओमेगा थ्री पाया जाता है। साथ ही साथ मछली के अंदर भी बहुत अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री पाया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं जो आप ले सकते हैं अपने बालों की हेल्थ के लिए। Last but not the least है विटामिन डी। विटामिन डी पे भी मैंने पूरा एक वीडियो करा है, मैं लिंक छोड़ दूंगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो विटामिन डी के भी नए नए रिसर्चेज ऐसे देखे गए हैं कि विटामिन डी का भी बहुत अच्छा रोल है अगर आपको बालों की अच्छी हेल्थ मेंटेन करनी है। तो ये तो हुई बात खाने की। अब क्या ऐसी प्रैक्टिसेस हैं जो आप कर सकते हैं ताकि आपके बाल हेल्दी रहें? पहली चीज़ है डेली एक्सरसाइज। डेली आपको वर्जिश करनी ज़रूरी है। वर्जिश करने से क्या होता है कि जैसे हम लोग सारा दिन बैठे रहते हैं या हम लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो उसकी वजह से हमारी बॉडी में प्रॉपर ब्लड सर्कुलेट नहीं हो पाता। तो जब आप एक्सरसाइज करेंगे तो प्रॉपर ब्लड सर्कुलेट होगा, बालों को भी पोषण मिलेगा, उन तक पोषण पहुंचेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको करनी है वो है मसाज। अब कई जगह मैंने देखा है कि जब सर की मसाज करने लगते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करके बहुत तेज़ करते हैं, उससे आपके हेयर को और डैमेज पहुंचता है। तो जब आप हेयर मसाज कर रहे हैं, आप अपने स्कैल्प की मसाज कर रहे हैं, मेक श्योर कि वो बहुत ही स्लो और बहुत सूदिंग आपके जेस्चर्स होने चाहिए, सूदिंग मूवमेंट्स होनी चाहिए, सिर्फ इतना कि आपका ब्लड प्रॉपरली सर्कुलेट हो सके, हमारे स्कैल्प को अच्छे से ब्लड मिल सके। बहुत तेज़ फोर्स लगाने की कोशिश नहीं करनी, आप फॉलिकल्स को डैमेज करते हैं, आप स्कैल्प को डैमेज करते हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट है अच्छी डाइट लेना। जो भी न्यूट्रिएंट्स मैंने बताए हैं इन सब न्यूट्रिएंट्स के साथ आपकी डाइट होनी चाहिए। और last but not the least is less use of chemicals. कोशिश कीजिए कि जो हार्मफुल केमिकल्स वाली चीज़ें हैं उसे कम से कम इस्तेमाल करें ताकि आप आपके बालों का झड़ना बंद हो सके। फाइनल जो चीज़ है वो है एंटीऑक्सीडेंट्स लेना। जो एंटीऑक्सीडेंट्स मैंने आपको बताए हैं उन फूड्स में, वो एंटीऑक्सीडेंट्स लेना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हर इंसान स्ट्रेस लेता है। तो स्ट्रेस रिड्यूसिंग फूड्स के ऊपर भी मैंने एक वीडियो करा है, तो मैं लिंक छोड़ दूंगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो स्ट्रेस रिड्यूसिंग फूड्स खाने से क्या होगा कि जो स्ट्रेस रिलेटेड hair fall आपको हो रहा है वो आपका कम हो जाएगा। तो I hope इस वीडियो से आपको काफ़ी हद तक जानकारी मिली होगी कि बालों के लिए, बालों के गिरने के लिए आप क्या कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के, अपनी फैमिली के साथ इसको शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगी। Thank you.